Actress Vidya Balan ने आज खार Police Station में एक एफआईआर दर्ज करवाई है। ये एफआईआर उन्होंने एक अननोन पर्सन के खिलाफ करवाई है। vidhya balan ने अपनी शिकायत में बताया है कि vidhya balan का नाम इस्तेमाल करके कोई शख्स है जो इंडस्ट्री में लोगों को काम देने के एवज में पैसा ऐंठ रहा है। इस शख्स ने ना सिर्फ vidya balan का नाम यूज़ किया है बल्कि vidya balan की आइडेंटिटी भी यूज़ की है। आइडेंटिटी यूज़ करके इस शख्स ने vidya balan के नाम से इंस्टा आईडी बनाया है, व्हाट्सएप भी बनाया है और उसी के ज़रिए वो इंडस्ट्री में कई लोगों को कांटेक्ट कर चुका है और काम देने के एवज में पैसा मांग चुका है। ये शख्स लंबे समय से vidya balan के नाम से ठगी कर रहा था, लेकिन vidya balan को इस ठगी के बारे में पता तब चला जब उनकी बात अपनी एक पुरानी डिज़ाइनर से हुई और उस डिज़ाइनर ने vidya balan को बताया कि कैसे उन्हें एक मैसेज आया जिसमें दावा किया गया कि वो vidya balan है और उसमें कहा गया कि इसके लिए पैसा देना होगा, मैं तुम्हें काम दूंगी। जब अपनी डिज़ाइनर से vidya balan को ये मैसेज मिला तो vidya balan शॉक्ड रह गई क्योंकि उन्होंने कभी भी किसी को इस तरह का मैसेज नहीं भेजा था। vidhya balan को समझ आ गया कि उनका नाम इस्तेमाल करके कोई और ही ठगी कर रहा है। ऐसे में आज खार Police Station में vidhya balan पहुंची, जहां पर उन्होंने ये एफआईआर दर्ज करवाई है। पुलिस ने इस एफआईआर को दर्ज करने के बाद इन्वेस्टिगेशन शुरू कर दी है। vidhya balan ने सारे एविडेंसेस दे दिए हैं जो जो भी उनके पास है और इसी के बेसिस पर अब पुलिस काम शुरू कर रही है। सेलिब्रिटीज़ के साथ ठगी होना, सेलिब्रिटीज़ की इमेज का गलत इस्तेमाल करना, ये पहली बार नहीं हुआ है। एआई और सोशल मीडिया के जरिए कई लोगों ने सेलिब्रिटीज़ का नाम लेकर या तो ठगा है या फिर सेलिब्रिटीज़ की गलत इमेज सेट की है।